जी हाँ जी हाँ जी हाँ, काफ़ी लंबे समयों के बाद आपका भाई फिर से आ गया है। तो घबराइए मत, आप सबका प्यारा सा नन्हा सा भाई हाजिर है और हाजिर है तो एक नए वीडियो के साथ ही हाजिर है। तो मेरे प्यारे साथियों, मेरे एक प्यारे भाई हैं जिनका नाम है रोशन गिरी। रोशन गिरी और प्रेमचंद भाई, ये सब कुछ मेरे साथी है। उन्होंने कहा है कि सर मुझे देखो यार, मेरे को सर मत कहा करो यार, मैं तेरा दोस्त हूँ। ओके, तो यहाँ पर आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ usma ka sancharan और साथ ही इसके कुछ हैं विधियाँ। आज के इस लेक्चर में हम ये तीनों विधियाँ ही बात करेंगे और usma ka sancharan. तो घबराइए मत, बेफिक्र रहिए, आप सही जगह और सही टाइम पर आए हैं, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पर सबसे पहले बारी बारी से समझते हैं और आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। ओके, तो गाइस बोलने में ना सांसें फूल जाती है, तो यार घबराना मत, क्योंकि सांसें लेनी बहुत ज़रूरी है। गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं usma ka sancharan. दोस्तों आपसे पूछ दिया जाए, बार बार दोस्तों कहने में दिक्कत लगता है, इसलिए यार मेरे प्यारे साथियों आपको यहाँ पर दिख रहा है usma ka sancharan. जी हाँ, usma ka sancharan जिसे हम इंग्लिश में बात करें तो transmission of heat. Okay guys, यहाँ पर है usma ka sancharan का परिभाषा, वो क्या है गाइज? यहाँ पर है बहुत ही आसानी सी परिभाषा। परिभाषा में लिखा हुआ क्या है, ऊष्मा का एक स्थान से दूसरे स्थान तक गति करना। गति करना यानी जाना, चलना, घूरना, यानी ऊष्मा एक जगह से दूसरे जगह जाएगा तो वही तो है आपका क्या, usma ka sancharan. ठीक है, ये चीजें आपको समझ आई कि नहीं आई? समझ तो आ ही गया होगा। गाइस यहाँ पर usma ka sancharan बिल्कुल आसानी से आया कि नहीं आया? एक जगह से दूसरे जगह ऊष्मा गया, बस आपका हो गया usma ka sancharan. ठीक है, तो चलिए ना आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो आइए अब हम इनके विधियों के बारे में कुछ चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पर है ऊष्मा संचरण की विधियाँ। सबसे पहले बताइए, आपको ऊष्मा पता है ना? ऊष्मा पता है, ऊष्मा ऊर्जा का रूप है, ये तो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, बढ़िया। तो ऊष्मा पता है, और इसमें संचरण का मतलब क्या होता है साथी? तो संचरण का मतलब होता है एक जगह से दूसरे जगह जाना। तो गाइस ऊष्मा एक जगह से दूसरे जगह जाएगा तो क्या-क्या विधि से जा सकता है, वही तो यहाँ पर लिखा हुआ है ऊष्मा संचरण की विधियाँ। तो क्या-क्या विधि है जिसके द्वारा ऊष्मा हमारा एक जगह से दूसरे जगह जाता है? तो यहाँ पर पहले नंबर में हमारा जो विधि आ गया वो है chalan vidhi. जी हाँ, इसके बाद है sanvahan vidhi और साथ ही है vikiran vidhi. तो आइए इसे बारी-बारी से समझते हैं और बहुत ही कम शब्दों में। ओके, परिभाषा देखकर डरना मत यार, क्योंकि डरने से आज तक कुछ हुआ नहीं है।
यहाँ पर आप देखिए, सबसे पहले आपको दिख क्या रहा है, chalan vidhi. जी हाँ, chalan vidhi. तो यहाँ पर आपको ये चीज़ें ख्याल रखनी है कि chalan vidhi जो है वो धातु में ही होता है और अधिकतर धासु, धासु नहीं धातु। ओके, तो गाइज क्या होता है कि हमारा जो chalan vidhi है ना वो धातु में ही होता है और धातु अधिकतर कैसा होते हैं, धातु अधिकतर ठोस होते हैं। जी हाँ, धातु अधिकतर ठोस होते हैं। धातु पता है ना यार, जैसे आपके सामने लोहा, एल्यूमिनियम, चांदी, सोना, ये सब क्या हैं, ये सब धातु ही तो हैं। तो यार हमारे जो अधिकतर धासु, धातु जो धासु नहीं धातु, अधिकतर धातु जो मिलेंगे ना वो ठोस होते हैं। अब आपको ठोस नहीं समझाना पड़ेगा क्योंकि ठोस आपको पता होगा, कठोर चीज यानी ठोस। ओके गाइस, यहाँ ओ थोड़ी सी लाइट चली गई, ओहो तो आ गई लाइट। तो यहाँ पर यार परिभाषा में क्या है देखते रहिए। मैंने यार बस ये चीज़ें आप यहाँ पर समझ सकते हैं ना कि ठोस में ही होता है chalan vidhi, समझे। यहाँ पर आपके सामने लिखा क्या हुआ है कि जब ठोस को गर्म किया जाता है तो ठोस में उपस्थित अणु बिना अपना स्थान छोड़े ऊष्मा को एक जगह से दूसरे जगह भेज देती है और इनमें क्या होता है, माध्यम की ज़रूरत होती है। यही तो है आपका chalan vidhi. मतलब मेरे प्यारे साथियों ये कि chalan vidhi में ठोस ही पदार्थ होता है। जैसे मैंने मान लिया एक रड, गाइस यहाँ पर हम गर्म करते हैं तो यार गर्म करेंगे यहाँ पर तो ये लोहा जो होगा ना धीरे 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 यहाँ तक गर्म हो जाएगी। क्या हो जाएगी, यहाँ से धीरे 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 गर्म हो जाएगी, पूरा या पूरा ये गर्म हो जाएगी। तो मतलब हमारा ये निकला कि chalan vidhi में क्या होता है कि किसी भी ठोस को, यानी जो धातु होते हैं उनको अगर हम गर्म करते हैं, एक भाग एक सिरा को हम गर्म करते हैं तो दूसरा सिरा खुद ब खुद धीरे धीरे गर्म हो जाती है। ये सबसे बहुत धीमी गति से होती है। ओके, तो ये चीज़ें आपको बहुत ही आसानी से यार ख्याल तो रखना पड़ेगा ही। ओके, यानी यहाँ से धीरे धीरे ऊष्मा यार एक जगह से दूसरे जगह आया कि नहीं आया, जी हाँ, यहाँ से यहाँ गया कि नहीं गया, जी हाँ गया। तो यार यही तो है आपका क्या, chalan vidhi. ओके, तो यार परिभाषा देकर डरना मत। और हाँ, इसमें माध्यम की ज़रूरत होती है, मतलब ये कि साथ ही अगर हम यहाँ से यहाँ लोहा, ओहो यहाँ थोड़ा सा इसको ना और क्लियर करते हैं। हाँ, जैसे इसमें क्या होता है, माध्यम की ज़रूरत होती है। जैसे यहाँ पर मैंने लोहा को गर्म किया, ठीक है यार, गर्म किया और यहाँ पर लोहा कटा हुआ है और लोहा यहाँ पर कटा हुआ है और यहाँ पर एक लोहा लगा दूँ तो क्या ये गर्म हो जाएगा? नहीं गर्म होगा, क्योंकि इसको माध्यम चाहिए, यहाँ से यहाँ तक सीधी होनी चाहिए और जुड़ी होनी चाहिए, तभी तो ये क्या होगा, गर्म होगा। ओके, तो जिसमें क्या होती है, माध्यम की ज़रूरत होती है और ये संपर्क में ही होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि यहाँ आग लहर रहा है तो इसके संपर्क में ही होना चाहिए, तभी ये गर्म होगा, ठीक है। तब गर्म होगा तभी तो यहाँ से यहाँ उष्मा आएगी। यानी आप ऐसे समझेंगे तो आपके घरों में यार जो जो रोटियां पकाने वाली जो तवा होती है ना, वो धीरे धीरे उसका डंठल क्या हो जाता है, गर्म हो जाता है। यही कि उष्मा एक जगह से दूसरी जगह गया। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं, बहुत ही आसान है, ठीक है। तो chalan vidhi किस चीज़ में होती है? तो गाइज आपको ख्याल रखना है केवल और केवल धातु में होता है, और धातु हमेशा ठोस होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ख्याल रखनी है। और पारा हमारा ऐसा धातु है जो द्रव अवस्था में होता है, तो यार ख्याल रखना, ओके। तो chalan vidhi तो आपको आ गया, आ गया नहीं आ गया होगा, ओके। तो चलिए अब यहाँ पर समझते हैं आगे की चीज़ें। ओहो, और यहाँ chalan vidhi में भी क्या है, एक छोटी सी बात है जिसको नोट्स बनाकर लिखना होगा। यहाँ पर यह है कि अर्थात मतलब हमारा ये निकलता है कि ऊष्मा उच्च ताप से, यानी उच्च ताप कहने का मतलब ज़्यादा अधिक, यहाँ पर लोहा यहाँ पर लगा तो यहाँ पर क्या होता है, चूल्हा में जैसे हम लगाते हैं तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्म होगा, ओके। यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्म होगा, लेकिन यहाँ पर ठंडा होगा। तो यहाँ पर उच्च ताप कहने का मतलब ज़्यादा गर्म और निम्न ताप कहने का मतलब कम गर्म, ठीक है। तो हमारा जो ऊष्मा होता है ना मेरे प्यारे साथी, ज़्यादा गर्म से कम की ओर जाता है। तो ऊष्मा यहाँ पर लिखा हुआ है, ऊष्मा उच्च ताप से निम्न ताप की ओर बहती है। यह ऊष्मा का स्थानांतरण ही ऊष्मा का चालन कहलाता है, ठीक है। यानी एक जगह से ऊष्मा दूसरी जगह गया, स्थानांतरण का मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाना या संचरण का मतलब, ठीक है। तो ये चीज़ें आप बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं। पहला विधि तो मैंने पढ़ लिया, पहला विधि क्या था, chalan vidhi है। अब दूसरा विधि क्या है, वो है sanvahan vidhi. तो गाइज sanvahan vidhi को अब हम ऐसे समझते हैं कि जिंदगी भर नहीं भूलेंगे, ओके। तो यहाँ पर है sanvahan vidhi. देखो यार, समझना और ना समझना सिर्फ आपके ऊपर ही निर्भर करता है। मैं कैसे भी समझा रहा हूँ, अगर आपको समझने का ठिकाना होगा ना तो आप यार इसको देखकर भी समझ सकते हैं, मेरे को बताने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर चलिए अब हम समझते हैं, बातों को उधर हटाइए, यहाँ पर समझिए, ओके। गाइस यहाँ पर परिभाषा में लिखा क्या हुआ है देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है ऊष्मा संचरण की वह विधि या ऊष्मा संचरण की विधि है, एक sanvahan vidhi द्वारा भी ऊष्मा एक जगह से दूसरी जगह जाती है। तो यहाँ पर परिभाषा में लिखा हुआ है ऊष्मा संचरण की वह विधि जिसमें पदार्थ के कण गर्म होकर ऊपर की ओर गति करते हैं। गति करना यानी ऊपर की ओर जाना, गति करना यानी चलना, घूरना फिरना, तो यार ऊपर की ओर गति करते हैं और तथा उनकी जगह ठंडे कण आ जाते हैं और इसमें भी माध्यम की ज़रूरत होती है। ओके, ज़्यादा ज़रूरत नहीं, जितना आपको ठोस में ज़रूरी है उतना यहाँ पर नहीं ज़रूरी है। ओके, तो chalan vidhi में ज़्यादा माध्यम की ज़रूरत होती है और sanvahan vidhi में ज़्यादा माध्यम की ज़रूरत नहीं होती है, कुछ कुछ होती है। ओके, क्या करे हाय, वो कुछ कुछ होता है, ये चीज़ें नहीं करनी है, यहाँ पर कुछ कुछ होता है, ठीक है। और ये क्या होता है भाई, ये आपको द्रव अथवा गैस में ही होता है। जी हाँ, ये द्रव अथवा गैस में ही होता है, तो ये चीज़ें आपको ख्याल रखनी है, ठीक है। कहने का मतलब ये है, आप यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिए। जरा सा मैं इसको साइज छोटा कर दिया हूँ, तो यहाँ पर इसको समझना कैसे है, जरा सा जरा सा जरा सा जरा सा यहाँ पर देखिए, जैसे एक डग में क्या है दोस्तों, पानी है, और पानी को जैसे ही हम आग देते हैं तो क्या होता है कि धीरे धीरे ऊपर उठता है, और धीरे धीरे ऊपर उठकर धीरे धीरे यार यहाँ जैसे ही ऊपर उठा यहाँ की गर्म पानी, तो गर्म पानी ऊपर उठा तो ऊपर की जो ठंड पानी होते हैं ना वो नीचे की ओर आते हैं। जैसे आपने पानी को उबलते देखा होगा, ये आपको क्या है, ऊष्मा संचरण की ये विधि है। तो आपको sanvahan vidhi आपको किस चीज़ में होती है, तो द्रव में होती है। ये चीज़ें आपको ख्याल रखनी है, और गैस में होती है। तो क्या आपको ये समझ आया कि नहीं आया? अगर आ गया हो तो यार वीडियो को कुछ नहीं, यार वीडियो को कुछ नहीं, लाइक पाइक मत करना, ठीक है। तो आगे अब हम समझते हैं अगला विधि sanvahan vidhi, तो आपको समझ आ गई होगी। और चलिए आगे हम समझते हैं। और हाँ, sanvahan vidhi को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, कन्वेक्शन मेथड कहते हैं, और इसमें भी माध्यम की ज़रूरत होती है, तो ये चीज़ें आप ख्याल रखिए, ठीक है। देखो यार, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसको तो ख्याल रखना ही पड़ेगा, अब ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ को समझा ही जा सकता है, ठीक है। यहाँ पर अगला बात हमारा आ जाता है vikiran vidhi. जी हाँ, हमारा अगला क्या आ जाता है, vikiran vidhi, जिसे अगर इंग्लिश में बात करें तो रेडिएशन मेथड। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गाइस, इसमें होता क्या है, ये आपको क्या है, ऊष्मा संचरण की विधि है, यानी इसमें भी ऊष्मा एक जगह से दूसरे जगह जाता है, लेकिन बिना किसी माध्यम के जाता है। यहाँ पर परिभाषा में है ऊष्मा संचरण की वह विधि जिसमें कोई माध्यम की जरूरत ही नहीं, सीधे बिना किसी माध्यम के पहुंच जाती है। यही तो है आपका vikiran vidhi. जी हाँ, यही तो है आपका vikiran vidhi. जैसे सूर्य की रोशनी बिना किसी माध्यम के यार धड़ धड़ाधड़ धरती पर पहुंच जाती है, ठीक है, और आग हमारे सामने लहर रहा है, जल रहा है, तो गाइस क्या हमारे पास आता है कि नहीं खुद ब खुद? तो यार vikiran vidhi में क्या होता है कि ऊष्मा अपने आप खुद ब खुद बिना किसी माध्यम के यार एक जगह से दूसरी जगह चले जाता है। तो ये चीज़ें आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी। तो क्या आपको यहाँ तक की जानकारी कुछ समझ आया हो या नहीं आया हो? आया हो नहीं, समझ आई कि नहीं आई? यहाँ तक की चीज़ें आपको समझ आई कि नहीं आई? अगर आ गया हो तो चलो यार वीडियो को करते हैं समाप्त। और यहाँ तक कि कोई भी जानकारी में अगर आपको थोड़ा सा भी कुछ दिक्कत लगा हो तो यार कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना, क्योंकि जब तक आप बताओगे नहीं कहाँ क्या हो रहा है तब तक मुझे कैसे पता चलेगा यार, क्योंकि गलतियाँ हर इंसान से होती है, ठीक है। तो चलो यार वीडियो को करते हैं समाप्त। Bye bye, take care, best of luck. और कोई दिक्कत हो तो ज़रूर बताना, और बने रहें यार और जुड़े रहें। Bye bye, take care.